डेली करंट निउस में अभी की खबर है भारत को मिली एशाई कुष्टी चेंपेंशिप 2023 की मिजबानी हाली में युनाइटड वर्ल्ड रेसलिंग यानि यू डबलु डबलु ने 2023 सीनियर एशियाई कुष्टी चेंपेंशिप की मेजबानी नई दिल्ली को सौपने की घुशा की है इस चेंपेंशिप का आयोजन 28 मार्च से 2 अपरेल 2023 तक नई दिल्ली में किया जाएगा ये इस प्रतियोगिता का 36वा संसकरण होगा इस कॉंटिनेंटल चेंपेंशिप में पुरुषों की फ्री स्टाइल, महिलाओं की फ्री स्टाइल और पुरुषों की ग्रीक और रोमन डिविजनों में प्रतियोगिता होंगी साथ ही इस रैंकिंग सीरीज प्रतियोगीता के दौरान पहलवानों को उनके वजन में दो किलोग्राम तक की छूट को भी स्вिक्रती दी गई है. इस कदम से पहलवान भविशे की रैंकिंग सीरीज प्रतियोगी ताओ में अधिक भारवर्ग की जगा अपनी पसंद के भारवर्ग में प्रतिस परधा पेश कर पाएंगे आपको बता दें कि पिछले साल मंगोलिया में आयजित एशाई चेंपेंशिप में भारतिय पहलवानों ने कुल सत्रा पदद इनमें से एक स्वन, पांच रजट और ग्यारा कांच से जीते थे 1989 में इस चेंपेंशिप की शुरुवात हुई थी इसके उदघाटन संसकरण की मेजबानी भारत के जालंधर शहर ने की थी अंतिम बार नई दिल्ली ने फरवरी 2020 में इस टूर्नमेंट की मेजबानी की थी इसके अलावा नई दिल्ली अब तक साथवी बार जबकि भारत नौवी बार इस एशाई कुष्टी चेंपेंशिप की मेजबानी कर रहा है मुंबई ने 1987 में एक बार इसकी मेजबानी की थी गोर तलब है कि United World Wrestling यानी UWW Commission सभी महादूइपों में अपनी सभी शैलियों में कुष्टी को बढ़ावा देना और विकसित करना है प्रिये व्यूएस 68 वी BPSC प्रारमभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए दृष्टी PCS एक कारेकरम लेकर आया है इसका नाम है Target 68 BPSC इस कारेकरम में हम कवर करेंगे बिहार स्पेशल फैक्स, इतिहास, सामाने विज्यान, करेंट अफियर्स और और भी बहुत कुछ इसलिए देखना न भूले हर रोज शाम चार बजे हमारा कारेकरम Target 68 BPSC